नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel success with you पर। आज के इस वीडियो में 17 जून का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा Current Affairs बन सकता है उसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हर एक क्वेश्चन का यहाँ पर पोस्टमार्टम हमारे द्वारा किया जाएगा। उस क्वेश्चन से जुड़ी हुई जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी है वह तो बताएंगे, साथ ही उससे जुड़ी हुई स्टैटिक जानकारी भी यहाँ पर आपको बताई जाएगी, जो कि आने वाले आपकी सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाली है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की एक मोटिवेशनल थॉट के साथ। आज का मोटिवेशनल थॉट है कि मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। यानी कि जब तक जो है आप यह यहाँ पर तय नहीं करेंगे कि हमें जो है हमारे लक्ष्य तक पहुंचना है, तब तक जो है आप अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच सकते। और आपको अपने लक्ष्य तक जाने के लिए आपने जो अपनी मंजिल तय की है उस तक पहुंचने के लिए आपको जो है रास्तों में बहुत सारी रुकावटें भी आएगी। उन रुकाव उन रुकावटों से आपको जो है डरना नहीं है, उनका डट कर जो है आपको मुकाबला करना है। अगर आप उनका जो है मुकाबला करते हैं तो आपको आपकी मंजिल जो है जरूर यहाँ पर मिलेगी। तो चलिए इसी मोटिवेशनल थॉट के साथ शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले पहला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत सरकार ने अग्निपथ सैन्य भर्ती योजना शुरू की है, यह कितने साल के लिए होगी? चार ऑप्शन है दोस्तों, दस वर्ष के लिए, पांच वर्ष के लिए, चार वर्ष के लिए या फिर आठ वर्ष के लिए। तो ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चार वर्षों के लिए अग्निपथ सैन्य भर्ती योजना केंद्र सरकार के द्वारा यहाँ पर शुरू की गई है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो भारत सरकार ने रक्षा सैनिकों के लिए चार साल चार सा, चार साल की कार्यकाल योजना अग्निपथ सैन्य भर्ती योजना शुरू की है। यह योजना कम अवधि के कार्यकाल के लिए अधिक सैनिकों को शामिल करने की सुविधा प्रदान करेगी। इस स्कीम की योजना बनाई गई है और इसमें सैन्य मामलों के विभाग द्वारा इसको कार्य कार्यान्वित जो है आपका यहाँ पर किया जा रहा है। यानी कि जो ऐसे लोग हैं या जो ऐसे बच्चे हैं जो कि सैनिक बनकर इस देश में जो है अपनी सेना सेवा जो है यहाँ पर प्रदान करना चाहते हैं, उनके लिए अग्निपथ सैन्य भर्ती योजना जो है आपके यहाँ पर केंद्र सरकार के द्वारा आपकी शुरू की गई है। यह कितने साल के लिए होगी अग्निपथ सैन्य भर्ती योजना, इसके अंतर्गत कितने सालों के लिए भर्ती की जाएगी? तो मात्र चार सालों के लिए इसके अंतर्गत आपका भर्ती किया जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं दोस्तों कि हाल ही में जारी national e governance service delivery assessment report 2021 में किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? दोस्तों चार ऑप्शन है, केरल, महाराष्ट्र, हरियाणा या राजस्थान। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है केरल राज्य सरकार के द्वारा national e governance service delivery assessment report 2021 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो यह जो है आपके कब प्रकाशित की गई? तो 13 जून 2022 को इसका प्रकाशन किया गया, इसका लॉन्च किया गया।
N N E S D A संबंधित सरकारों को नागरिक केंद्रित सेवाओं के वितरण में सुधार करने में जो है मदद करता है और सभी राज्य, केंद्र शासित प्रदेशों और केंद्रीय मंत्रालय के अनुकरण के लिए देश भर में सर्वोत्तम प्रथाओं को यह आपका यहाँ पर साझा करता है। तो यह जो असेसमेंट रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई है, इसमें पहले स्थान पर कौन है? तो हमारा केरल राज्य है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय रेलवे रेलवे की भारत गौरव योजना के तहत पहली ट्रेन को किस रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया? चार ऑप्शन है गोरखपुर, अयोध्या, भोपाल या कोयम्बटूर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन डी कोयम्बटूर से इसको हरी झंडी दिखाकर आपका रवाना किया गया। देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो भारतीय रेलवे की भारत गौरव योजना के तहत एक निजी ऑपरेटर द्वारा कोयम्बटूर और शिरडी के बीच संचालित होने वाली पहली ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर आपका रवाना किया गया। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि भारत गौरव योजना के तहत पहली ट्रेन आपके किन दो स्टेशनों के बीच आपकी चली? तो कोयम्बटूर और शिरडी के बीच जो है ये आपकी यहाँ पर चली है, जो साईं बाबा की नगरी जिसे कि हम शिरडी के नाम से जानते हैं और कोयम्बटूर, इन दोनों के बीच जो है यह ट्रेन आपकी यहाँ पर चली है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। दोस्तों यहाँ पर एक योजना की बात है, यह भारत गौरव योजना। तो यह जो है क्या योजना है, इसके अंतर्गत क्या प्रावधान आपके किए गए हैं, उनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर हम देख लेते हैं। भारतीय रेलवे ने 23 नवंबर 2021 को भारत गौरव योजना नामक एक नई योजना शुरू की थी। तो योजना आपकी कब शुरू होती है? 23 नवंबर 2021 को इसकी शुरुआत की जाती है। इस योजना के तहत निजी टूर ऑपरेटर रेलवे से लीज पर ट्रेन ले सकते हैं और इन ट्रेनों को ट्रेनों को अपने पसंद के किसी भी सर्किट पर आपका चला सकते हैं। यानी कि यहाँ पर जो है ट्रेन को लीज पर रहते हैं, किराए पर जो है उनके द्वारा यहाँ पर लिया जाता है और इन ट्रेनों को किसी भी सर्किट पर जो है आपका यहाँ पर चला सकते हैं। यानी कि जिस प्रकार से बसें होती है या जमीन को हम लीज पर लेते हैं और वहां पर जो है अपने जो भी कार्य होते हैं, अपना जो भी स्टार्टअप होता है उसको हम वहां पर शुरू करते हैं। तो उसी प्रकार से भारत गौरव योजना के तहत जो निजी टूर ऑपरेटर है रेलवे से जो है लीज पर ट्रेनें लेते हैं और इन ट्रेन को अपने मनपसंद के सर्किट पर वह यहाँ पर चलाते हैं। तो यह है आपकी भारत गौरव योजना। कब शुरू होती है? तेईस नवंबर 2021 को इसको शुरू किया जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 16 और 17 जून 2022 को किस शहर में मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता करने जा रहे हैं? चार ऑप्शन है दोस्तों, देहरादून, धर्मशाला, श्रीनगर या चंडीगढ़। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी धर्मशाला, यहाँ पर राइट आंसर बनता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 16 और 17 जून 2022 को धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में मुख्य सचिवों के पहल, पहले राष्ट्रीय सम्मेलन अध्यक्ष अध्यक्षता आपकी करने जा रहे हैं। तो 16 और 17 जून को धर्मशाला जो कि आपकी हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत आता है, यहाँ पर जो है जो प्रदेश के मुख्य सचिव होते हैं उनके उनके पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता आपके यहाँ पर करने जा रहे हैं। तो यह हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि यह जो है यह जो सचिव है उनके पहले पहले पहला जो है राष्ट्रीय सम्मेलन है और इसकी अध्यक्षता देश के प्रधानमंत्री के द्वारा आपकी की जा रही है। कुछ और जो है हाल ही में यहाँ पर आपकी जो है इसी प्रकार की जो है आयोजित किए गए थे, इसी प्रकार प्रकार के कार्यक्रम आयोजित हुए थे, तो उनसे जुड़ी भी जानकारी यहाँ पर देख लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि जून 2022 में कौन सा देश विशेष आसियान भारत विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करने जा रहा है, तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है भारत देश। अगला क्वेश्चन बनेगा कि किस शहर में इंडिया ग्लोबल फोरम का पहला संस्करण मार्च 2022 में आयोजित किया गया था, तो राइट आंसर आपका बनता है बेंगलुरु में। अगला क्वेश्चन बनेगा किस देश ने 2022 के पहले ब्रिक्स शेरपा बैठक की अध्यक्षता की है, तो राइट आंसर आपका बनता है चीन के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। अगला क्वेश्चन है 10 मार्च 2022 को किस शहर में अच्छे स्वास्थ्य और कल्याण के लिए यूनानी चिकित्सा में आहार और पोषण पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया था, तो राइट आंसर आपका बनता है श्रीनगर में इसका आयोजन हुआ था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस शहर में पहली बार भारत और यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श आयोजित किया गया है, तो भारत और यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श जो है इन दोनों के बीच इसका आयोजन आपका कहाँ हुआ है। चार ऑप्शन है दोस्तों, पेरिस, रोम, ब्रुसेल्स या केप टाउन। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनेगा, ब्रुसेल्स में इसका आयोजन आपका किया गया है। तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में पहली बार भारत और यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श आयोजित किया गया। जुलाई 2020 में भारतीय यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन के लिए के सम्मेलन में लिए गए निर्णय के अनुसार परामर्श आयोजित किया गया था। परामर्श की सह अध्यक्षता रक्षा मंत्रालय के संयुक्त सचिव सोमनाथ घोष और भारत के विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संदीप चक्रवर्ती और यूरोपीय संघ के निदेशक सुरक्षा और रक्षा नीति द्वारा की गई है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है आपकी बात आई है यूरोपीय संघ की, तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देख लेते हैं। अगर बात करें कि इसकी स्थापना कब होती है, तो 1 नवंबर 1993 में मा, मास्ट्रिच नीदरलैंड में इसकी स्थापना की जाती है। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहां पर है? कहां पर है? तो ब्रुसेल्स में इसका मुख्यालय है। यूरोपीय संघ आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो उर्सला वान डेर लेयन जो है आपके यहाँ के वर्तमान में अध्यक्ष है। तो यह भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देखते हैं कि हाल ही में किस शहर में भारत का पहला केंद्रीकृत एसी रेलवे टर्मिनल शुरू किया गया है। चार ऑप्शन है मुंबई, बेंगलोर, कोलकाता या दिल्ली। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी बेंगलोर। यहां पर हमारा राइट आंसर बन जाता है कि हाल ही में भारत का पहला केंद्रीकृत एसी रेलवे टर्मिनल जो है आपका बेंगलोर में शुरू किया गया। ऑप्शन बी यहां पर हमारा राइट आंसर बनता है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में ultra luxury sir M Vishwe Visvesvaraya railway terminal को चालू कर दिया गया है। एर्नाकुलम त्रिसाप्ताहिक एक्सप्रेस ने इस विशेष अवसर को चिन्हित करने के लिए स्टेशन को पार किया है। रेलवे अधिकारियों के मुताबिक वातानुकूलित एसएमईवी रेलवे टर्मिनल 314 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। इसमें सोलर रूफटॉप पैनल और रेन वाटर हार्वेस्टिंग मैकेनिज्म आपका है। तो कहां पर शुरू हुआ है? तो बेंगलुरु में यह आपका शुरू हुआ है। इससे जुड़ी कुछ और जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगर बात करें कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 में कौन सी यूनिवर्सिटी पदक तालिका में प्रथम स्थान पर रही, तो आपके बेंगलुरु यहाँ पर रही थी। कंफ्यूजन मत होना, अगर पूछा जाए कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा है, तो हाल ही में आपका हुआ है उसमें हरियाणा आपका पहले स्थान पर रहा है। और यहाँ पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है कि किस शहर में इंडिया ग्लोबल फोरम का वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है बेंगलुरु में इसका आयोजन किया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप रूफटॉप सिस्टम का अनावरण किया गया, तो राइट आंसर आपका बनता है गांधीनगर में इसका जो है अनावरण किया गया। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड पर, परिसर का उद्घाटन किया है, तो राइट आंसर आपका बनता है बेंगलुरु में इसका उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यहाँ पर रेटेल और डब्ल्यू एच ओ ने किस शहर में मोबाइल कंटेनर अस्पताल का उद्घाटन आपका यहाँ पर किया है, तो राइट आंसर आपका बनता है विशाखापट्टनम में इसका उद्घाटन आपका यहाँ पर किया गया। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जून 2022 में कौन सा देश भारत का भारत का तेल का दूसरा सबसे आपूर्तिकर्ता बन गया है, यानी कि भारत को तेल की आपूर्ति करने के मामले में, भारत को जो है निर्यात करने के मामले में कौन सा देश आपका दूसरे स्थान पर आ गया है। चार ऑप्शन है, सऊदी अरब, इराक, इजराइल या रूस। तो दोस्तों राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी रसिया, रूस जो है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो सऊदी अरब को पछाड़ कर रूस अब भारत का दूसरा सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है। और सबसे बड़ा कौन है, यानी कि पहले स्थान पर कौन है, तो इराक जो है पहले स्थान पर आपका आता है। तो दोस्तों यह थी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। अगला क्वेश्चन है, सिप्री ईयरबुक 2022 की रिपोर्ट के अनुसार किस देश के पास सबसे ज्यादा परमाणु हथियार है। चार ऑप्शन है, अमेरिका, रूस, जापान या चीन। तो दोस्तों राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी रूस जो है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। तो Stockholm International Peace Research Institute नौ राज्यों नौ राज्यों से यहाँ पर तात्पर्य देश है, अमेरिका, रूस, यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, चीन, भारत, पाकिस्तान, इजराइल और उत्तर कोरिया के पास लगभग बारह हजार सात सौ पांच परमाणु हथियार है, जिसमें जिनमें से 9440 संभावित उपयोग के लिए सैन्य भंडार में होने का अनुमान है। सिपरी ने जारी अपनी वार्षिक रिपोर्ट में ऐसा कहा है और इसी रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक परमाणु हथियार किसके पास है, तो रूस के पास आपके यहाँ पर है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों अब कल का जो Current Affairs है उसका एक बार यहाँ पर हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसान पंजीकरण और एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली या फ्रूट्स सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? चार ऑप्शन है कर्नाटक, ओडिशा, तमिलनाडु या पंजाब। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है कर्नाटक जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बन जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो है आपको कुछ जानकारी बता देते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों हमारी ऐप है Success with You, जिस पर कि आपको मध्य प्रदेश जिला न्यायालय की जो सहायक ग्रेड थ्री के एग्जाम है या फिर स्टेनो मुख्य परीक्षा की जो एग्जाम है जिसमें कि आपकी डिक्टेशन जो है पूछी जाती है, डिक्टेशन जो है आपको वहां पर टाइप करनी होती है, तो उसी से संबंधित जो डिक्टेशन है 2015 और 17 में जो बोली गई डिक्टेशन है उसकी जो है पूरी PDF हमारे इस ऐप पर उपलब्ध है। साथ ही अगर आप सीपीसीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उससे संबंधित संपूर्ण नोट्स और उससे संबंधित टेस्ट जो है हमारी ऐप Success with You पर उपलब्ध है। तो अगर आप जो है इन दोनों एग्जाम में से किसी की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा हमारी app Success with You download कर सकते हैं, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। साथ ही प्ले स्टोर पर Success with You भी सर्च करके जो है आप इसको यहां पर देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमने देखा था कि किसे आईसीसी द्वारा मई मई माह के लिए ICC men players of the month चुना गया, तो एंजेलो मैथ्यूज को आपको चुना गया, या जो है किस देश के आपके बल्लेबाज है या किस देश के क्रिकेटर है, तो राइट आंसर आपका बनता है श्रीलंका के, या आपके यहाँ पर क्रिकेटर है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखा था कि हाल ही में किस राज्य ने शीर्ष स्थान पाकर खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का खिताब जीता है। राइट आंसर आपका बनता है हरियाणा, इसमें पहले स्थान पर रहा था, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र रहा था और तीसरे स्थान पर जो है आपका इसमें जो है उत्तर प्रदेश रहा था। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों सॉरी यहाँ पर तीसरे स्थान पर आपको याद रखना, तीसरे स्थान पर कर्नाटक रहा था, पहले स्थान पर आपका हरियाणा रहा था, दूसरे पे महाराष्ट्र और तीसरे पे आपका कर्नाटक रहा है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र के अपर महासचिव नियुक्त किया गया है, तो राइट आंसर आपका बनता है रबा फातिमा को अपर महासचिव नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं। चार ऑप्शन थे, उसमें से जो राइट आंसर बनता है वो बनता है किशोर राहुल श्रीवास्तव भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर आपके बने हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि विश्व का पहला देश कौन सा है जिसने प्रत्येक सिगरेट पर चेतावनी छापने के निर्देश दिए हैं। राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है कनाडा।
जो है इस प्रकार करने, इस प्रकार का कार्य करने वाला विश्व का पहला देश आपका बना है, जिसने बोला है कि प्रत्येक सिगरेट पर चेतावनी जो है आपकी छापनी होगी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि हाल ही में भारत और किस देश में अंडमान सागर में अड़तीसवीं संयुक्त गश्ती अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन बी, भारत और इंडोनेशिया यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय स्टार्टअप द्वारा विकसित नवीन तकनीकों का लाभ उठाने के लिए रेलवे के लिए स्टार्टअप लॉन्च किया है? तो राइट आंसर आपका बनता है PM sorry option D Ashwini Vaishnaw यहाँ पर राइट आंसर बनता है, जो कि वर्तमान में हमारे रेलवे मंत्री है। दोस्तों आज का क्वेश्चन, कल जो आपसे क्वेश्चन था पूछा गया था वह था कि विश्व के पहले फिशिंग कैट की जनगणना किस झील में की गई थी। चार ऑप्शन है, टिटिकाका झील, वान झील, वुलर झील या चिल्का झील। तो दोस्तों राइट आंसर जो है आपका यहाँ पर बनता है वह बनता है आपकी चिल्का झील, जो कि आपके उड़ीसा में स्थित है। यहाँ पर विश्व के पहले फिशिंग कैट की जनगणना आपकी यहाँ पर की गई थी। ऑप्शन डी चिल्का झील यहाँ पर राइट आंसर बनता है, जो कि भारत की सबसे बड़ी लेगुन झील है। तो यह भी यहाँ पर आपको याद रखना होगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। देखिए दोस्तों आप जो है हमें यहाँ पर कमेंट करके बता जो है बताते हैं तो हमें जो है यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि हमें भी यहाँ पर पता चलता है कि कितने लोग जो है हमारा जो डेली करंट का Current Affairs का जो वीडियो आता है उसको ध्यान से देखते हैं, कितने लोग इसको लास्ट तक देखते हैं और कितने लोगों को जो है इस जो क्वेश्चन डेली पूछा जाता है उसका आंसर यहाँ पर आपका पता होता है। तो दोस्तों इसका आंसर जो है आप अधिक से अधिक संख्या में जो है कमेंट यहाँ पर करिएगा, ताकि हमें भी जो है यहाँ पर आपके कमेंट देखकर हमें जो है यहाँ पर और मोटिवेशन मिले और इससे बेहतर, यानी कि जो यह वीडियो तो देते हैं यह तो हमारा बेटर है, बेहतर है, और इससे भी ज्यादा बेटर देने की जो है यहाँ पर कोशिश करेंगे, जिसके लिए जो है आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ दो काम यहाँ पर करने हैं। एक ये कि आज का जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है, और दूसरा के वीडियो को आपको यहाँ पर लाइक करना है। तो इसका जो राइट आंसर आपको यहाँ पर बताना है सऊदी अरब, इराक, इजराइल या रूस, तो जो भी राइट आंसर हो आप सभी यहाँ पर कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश सॉरी आज के Current Affairs का सेशन। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।